बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने 23 और 24 सितंबर को न्यायिक व्यवस्था में उभरती चुनौतियाँ विषय पर अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन का आयोजन किया। कॉन्फ्रेंस का शुभारंभ 23 सितंबर को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने देश और दुनिया से जुटे वकीलों को संबोधित भी किया। Pm Modi ने कहा कि उनकी सरकार न्यायपालिका के कामकाज को आम आदमी की भाषा में सुनिश्चित करने के लिए काम कर रही है।
साइबर टेररिज्म हो, मनी लॉन्ड्रिंग हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो और इसके दुरुपयोग की भरपूर संभावनाएँ हो, ऐसे अनेक मुद्दों पर सहयोग के लिए ग्लोबल फ्रेमवर्क तैयार करना सिर्फ किसी शासन या सरकार से जुड़ा मामला नहीं है। इसके लिए अलग-अलग देशों के लीगल फ्रेमवर्क को भी एक दूसरे से जुड़ना होगा। तिलक हो, वीर सावरकर हो, ऐसे अनेक महान व्यक्तित्व भी वकील ही थे।
लॉयर्स कॉन्फ्रेंस में संबोधित करते हुए आगे पीएम मोदी ने कहा कि उनकी अनेक उपलब्धियों के आत्मविश्वास से भारत आज दो तक विकसित होने के लक्ष्य के लिए मेहनत कर रहा है।
यानी लीगल प्रोफेशनल्स के अनुभव के ने आजाद भारत की नींव को मजबूत करने का काम किया। और आज जब भारत के प्रति विश्व का जो भरोसा बढ़ रहा है, उसमें भी भारत की निष्पक्ष स्वतंत्र न्याय व्यवस्था की बड़ी भूमिका है।
वहीं देश के chief justice of India D Y Chandrachud ने कहा कि भारत के न्याय व्यवस्था में बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है। लोगों की भाषा में जजमेंट देने पर उन्होंने कहा कि इतने से काम में 75 साल लग गए और इसके लिए भी उन्हें आना पड़ा।
It is utopian to think that there will be a day when we will find perfect solutions and no challenges to justice delivery. However, it is definitely not utopian to aspire to a world where nations, institutions, and most importantly, individuals are open to engage with and learn from one another without feeling threatened or belittled. It is in this engagement that I believe lies the framework to find mutual solutions. Firstly, engagement between nations, constitutions, and legal systems. What better example than our own beloved Constitution? From the drafting of our Constitution to the adjudication of constitutional questions, India has a rich tradition of engaging with foreign constitutions and precedents.
इस कार्यक्रम में विश्व और देश भर से वकील शामिल हुए, साथ ही कई बड़े नेताओं ने संबोधित भी किया। इस दौरान Pm Modi ने चंद्रयान थ्री, महिला आरक्षण कानून जैसी उपलब्धियाँ भी गिनवाईं।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.